नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आप सभी का श्वागत है चुकि खिचिरी का तेओहार है और हम सब लोग लईया तिल वगेरा बनाते हैं तो इसी में हम मैं आपको प्रस्तूर करने जा रही हूं मुंफली की चिक्की देखे जैसा कि पैन गरम हो चुका है मेरा और मैं मुं फ्रेम पर इसको भून रही हूं श्लोली स्लोली अच्छे से ताए के पूरी तरह बराबर से भून जाए ऐसा ना होगी कहीं कच्छा और पका हो सिर्जसे मैं में तेसा की खुका है आप देख सक्ते हैं कि इस पे थोड़ी चित्ती पढ़ चुकी है और यह बराबर से भूना है कहीं जला नहीं है और इसको अब देखिए थाले में निकाल ली हूँ मैं इसको इसको चिलका है वह उतारने वाली हूँ एक हलका हलका रगड़ रही हूँ ताकि यह साफ हो जाए चिलका निकल जाए क् तो देख सकते हैं जो थोड़ी बहुत गण्दगी है या पिर टूटे-फूटे उनको मैं अलग कर दे रही हूं चाकि एकदम देखने में सुन्दर लगे जब हम बनाते हैं चिकाथ उसमें सुन्दर दिखना भी चाहिए भी जरूरी है दात में कुछ अठकना नहीं चाहिए अक्सर इसमें थोड़े बहुत कंक्रीट पगहरा होते हैं तो सब भी निकाल लेना चाहिए और मुंखली के दाने को अलग-अलग कर लेना चाहिए बराबर से जिससे जब आप उसे बना रहे हैं तो फिर उसका जुली यह वह सही तरीके स से बैठार ऐसा नहों कि उचा नीचा हो तो वह आपका सेफ देने में दिक्कत होती है इस वज़े से देखे मैं अच्छे से इसको अलग कर रही हूं बहुत आराम से दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने दूसरा पैन रख दिया है यह नॉन स्टिक पैन है और इसमें मैं घी डाल दी हूं घी से यह चीज होता है कि आप घी डालने के बाद कुछ भी आप दालेंगे तो तले से नहीं पकड़ेगा जलेगा नहीं और चुकि मुझे इस अच्छे से लेप बनाना है तो मुझे हलका सा पानी भी डालना पड़ेगा और अब मैं सहारी से हलके हलके इसको पकाती हूं देखे जासा कि मैं पका रहे हूं यह थोड़ा शाब जो टुकड़ा वह बढ़ा है इस वसे से मुझे इसी हल्का सा दबार दबा के पकाना पड़ा है ताकि अच्छे से बराबर से पक जाए कहीं चूटा बढ़ा न हो कहीं गुड कर टुकड़ाना बच जाए अब देखिए वह बाल खाने लगा है आप देख सकते हैं कि गुल मेरा पूरी तरीके से उबल जाया है थोड़ा से इसको रुखते हैं देखते हैं थोड़ा और यह पंग जाए ट्रेंड्स आप देखें मैं इसे लागा तार चला रही हूं ताकि इसमें कहीं भी दाना ना बचे या फिर गुड़ का टुकड़ा ना बचे अब मैं इसे चेक करने के लिए देखें पानी में डाल दी हूं छोटी सी कटूरी में ठंडा पानी लेजिए इसमें डाल दीजिए यह गुड़ को चेक करने के लिए जरूरी होता है कि हम यह पता चले कि क्या हमारा गुड़ रिडी है कि नहीं चिक्की बनाने के लिए देखे मैंने पानी में डाल दिया है उसे अब मैं उसे तोड़ने की कोसिस करूंगी देखे मैंने तोड़ने की कोसिस कर रही हूं बड़ वह टूटा नहीं अभी वह सॉफ्ट है तो इसका मतलब है कि मेरा गुड़ भी चहीं तरीके से प्रिपार नहीं है इसे थोड़ा और पकानी की जुरूरत है कि देखे मैंने फिर थन्ड़ पानी में डाल दीओं मैं उगलियों के सहारे से से इसका सीथ देनी की कोसिस कर रहीं है जिससे के मुझे पता चल जाये बाद में थोड़ा से रुखके देखते हैं थोड़ा मेरा कुर्ध चम झायए जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा कुछ जम चुका आप मैं इसे तोड़ने की कोसिस कर रहे हूँ देखी फ्रेंट्स तूट गया रहे हैं देट मिन्स कि मेरा जो गुड है वो अच्छे से प्रेपार हो चुका है चिक्की के लिए अब मैं जो मेरे दाने हैं मैं उनको इसमें डाल रहे हूँ बराबर से मैं इसे मिला ले रहे हूँ बहुत हलके से हमको मिलाना चाहिए ताकि बराबर से इक्वल से मिल जाए और देखें जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा अच्छे से मिल चुका है फ्रेंड्स आप देखें मैं यहाँ पे एक नया एकदम साफ पॉलिथिन ले रहे हूँ पॉलिथिन मैंने इसले लिया है ताकि इसमें इक्वल से मेरा लेप गिड़ सके और मैं इसमें घी का एक लियर लगा रहे हूँ ताकि जब मुंख़ली की चिक्की बने तो उससे वो छोड़ दे पॉलिथिन उसमें चिपक न जाए और देखिये मैं इसे एक बराबर से इस लेप को पॉलिथिन पर बराब्र से लगाने की कोसिस कर रहे हूं अबने पल्टे के सहारे आप देख सकते हैं जैसा की इक्वल होना चाहिए बराबर से पूरी तरीके से फैलना चाहिए इसके लिए मुझे अपने हाथों का साहरा लेना पड़ा है क्योंकि पल्टे से देखे दोस्तों वह इक्वल नहीं हो रहा है फ्रिंट्स ऐसे ही जैसा कि आप देख रहा है मेरा अब यह बन चुका है अब दूश्रा पॉलिथिन मैं उपर से लगाऊंगी इससे यह फैयदा होगा कि जो मेरा लेप है उपर से भी बराबर हो जाएगा और नीचे से भी बराबर हो जाएगा बेलन से मैं उसे एक सही सेव देनी की कोसिस कर रहे हूँ थाकि दोनों इक्वल ज्यादा मोटा ना रहे मेरा लेयर पतला होना चाहिए और बराबर होना चाहिए इसलिए मैंने दोनों तरफ पॉलिथिन का यूज किया देखिए फ्रेंट्स मैंने आप सोच्छोंगे मैंने इसके पीछे यह रिजन होता है कि अगर जम जाएगा तो पॉलिथिन आप निकाल लिएगा जब भी तो फिर वो इक्वल से निकल जाएगा कपड़ा ले सकते हैं या फिर कोई भी और अलग आप चीज लोगे तो फिर उस पर चिपक जाएगा फिर आपको निकालने में दिक कते होंगी इसलिए आप लोगों को मैं यही सजिस्ट करूंगे यदि आप लोग बनाई है तो अच्छा साफसूती पॉलिथिन का ही उज करें देखिए आप कितने बराबर से मेरा जो है चिक्की प्रेप्यार हो चुका है आप देख सकते हो कितना सुन्दर लग रहा है यह और यह किन वानिये मुझे तो अभी बहुत लाला चाहा रही है वह टेस्टी लग रहा है यह देखिए दोस्तों मेरे बच्चों को यह बहुत पसंद है इसलिए मैं अपने जर्रली अपने घर में बनाती हूं प्रेंट जैसा कि आप देख रहा है मैं इसे कट कर रही हूं देखिए दोस्तों यह कट करने के लिए आपको विश्यज ध्यान यह देना पड़ेगा कि जब भी आप इसको कटिंग करने करिए तो आप देखिए कि बहुत गरम नहीं बहुत थंडा हो अगर बहुत थंडा र जिससे वह इकवल से कट जाए आप चाकू के सारे आप चेक भी कर सकते हो एक बार चाकू लगाओ गया तो फिर आपको पता चल जाएगा कि यह कट रहा है कि नहीं कट रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत सही से प्रिपैर्ड है यह मैं इसे सेफ दे रही हूं मैं खाने में थोड़ा सा इजी पड़ता है वाँ फेंच कितना अच्छा लग रहा है आप देख सकते हैं अगर देख लिए